तो आज के इस वीडियो में आप लोग को WhatsApp के कुछ ऐसे ट्रिक्स के बारें बताऊंगा जिनने यूज करके आप अपनी WhatsApp चलाने के experience को और भी enhance कर सकते हैं So without wasting any more time, let's get this started So the first trick is offline chat जब आप किसी एक person के लिए online नहीं होना चाते हैं ताकि उसे पता ना चले कि आपके mobile पे अभी आपका access है फिर भी आप उनके messages का reply नहीं दे रहे हैं बट उसी समय आपको किसी से urgent बात करना होता है तो उनके वज़े से आप online भी नहीं हो पाते हैं बट अगर आप chat offline एप को install करके सारे permissions allow कर देते हैं तो आप इस एप से बिना online हुए या अपने last scene को change किये बिना fluently किसी भी person से बात कर सकते हैं और किसी भी person या WhatsApp contact को ये नहीं पता चले कि आप online हो and second trick जो कि किसी भी user के लिए useful हो सकता है जैसा कि आप लोग को मालूम है कि WhatsApp पे image ये video send करने पे उसकी quality खराब या बहुत ज्यादा खराब हो जाती है जिसे आप WhatsApp पे share करते तो इसे compress नहीं किया जाएगा और आपके friend के पास full size की file जाएगी जिसे आपका friend reverse method यूज़ करके दोबारा से उसे image ये video में convert कर लेंगे और इनने full या exact quality की photo मिल जाएगी अधरवाइस exact quality की photo long distance में share करने के लिए आज भी लोग email का use करते हैं जो की अभी के समय के हिसाब से काफी lengthy process है and moving to the third trick जो उनलों के लिए काफी useful हो सकता है जो लोग कई तरह के whatsapp group या बहुत सरे whatsapp group में add होना चाते हैं उसके लिए एक app है what's group के नाम से जिसमें आपको बहुत category के हजारों group मिलेंगे जिसमें आप सिर्फ एक click में add हो सकते हैं आप देख सकते हैं कि इस app में हर एक तरह के whatsapp group available है जो आपके लिए काफी useful साबित हो सकता है और fourth trick के बारे बोलो तो ये एक तरह का prank या fun के लिए आप use कर सकते हैं आपके whatsapp में एक नाएक बार कुछ ऐसी photos आयोंगी आपके friend circle से जिसमें download होने के पहले का preview कुछ और होता है बट आप जब उससे download करने के बाद open करते हैं तो वो कुछ और निकल जाता है तो ऐसी image create करने के लिए आपको एक app की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है image preview changer जिसका interface काफी basic सा है जहां आपको अपने original photo को एक side में choose करना है और दूसरे side में उस image को choose करना है जिसकी preview download होने के पहले 100 होगी and then simply select करने के बाद आप किसी को भी इस image को share करके prank कर सकते हैं और जो last check है वो आपके busy schedule में आपको काफी help कर सकती है in terms of maintaining whatsapp messages जब आप कहीं busy रहते हैं या आपके phone पे आपका access नहीं रहता है और अगर आप what reply को install करके सारे permissions allow करके अपने customized message को set कर देते हैं तो आप जब भी busy हो तो इस what reply को enable कर देजे और उसके बाद जब भी आपको कोई message करता है तो उनके पास automatically busy होने का message चला जाएगा जिससे वो convince हो जाएंगे और आपके लिए कोई tension create नहीं होगा यह app में हमेशा class के time में use करता हूँ और यह काफी helpful साबित होता है मेरे लिए So that's been it guys for today I hope के सारे tricks आपके whatsapp यूज़ करने के experience को काफी enhance करेंगे अगर आप कोई video पसंद है तो like ज़रूर करें इस video को share करें अपने friends के साथ और अगर आपने अभी तक इस channel को subscribe ने किया तो आप ऐसी Android से related interesting वीडियो जो मैं अपने channel पे per day post करता रहता हूँ उन्हें miss कर रहे हैं